नमस्कार में हूँ यह बैनिवाल और आप देख रहे हैं हाल चल इंडिया बेबात खबर तेज असर आईए शुरू करते हैं आज की खबरे मुदफपनागर के चिरिनाम कोलीज में चल लही सांसात के लिस परधा के समापन अमसर पर पहुँचे केंद्रे खेल मतरी अनुराग ठाकूर ने खिलाडियों को किया सम्मानित मुदफपनागर पहुचे सुहेल देव भारती समाज पार्टी के राष्ट्य अद्यक्षुवै पूर्मतरी अम्प्रिकास राजबंडे सबको किया सम्मोदित भाजपा सरकार पटसा धनिशाना मुदफपनागर के समाजबादी पार्टी कार्लेल पर राज नारेंड की बनाई गई चैन्ती मुदफपनागर के मीरापूर इस्तित ग्यानिस्तली पप्लिकी स्कूल में विध्यारती परिशत का शपत ग्रहन समारू किया गया आयोजित 26 दिसम्बर को इस्ति इंटर कोलीज में लगने वाले क्रित्रिम अंग कैम्प की रोटरी करब मुदफपनागर विशाल द्वारा प्रेस वार्ता कर दी गई चानकारी मुदफपनागर के पचेने रोड पर भारते खाते निगम दुवारा आजादी कामरत महुस्त्रब के देहत कारी करम का किया गया आयोजित मुदफनागर में कोंगरिस दुवारा निकाली गई महंगाई हटाओ परतिग्या यात्रा मुदफनागर के जिलादी कारे ले पहुंचे जम्योत उलमाय हिंद के पचा दीकारियों ने वोटर लिस्ट में गडबड़ी कारों प्लागाते हुई कारवाई की कि मांग और अब खबरे विस्तार से मुदफनागर में आयोजित सांसद खेल स्प्रधा के समापन अवसर पर पहुंचे केंद्रे खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने खिलाडियों को सम्मानित करते हुए कारे क्रम की जमकर सराहना की मुदफनागर के सरकूलर रोड इस्ततर शिरीराम कोलीज में चल रही दो दिवस्ये सांसद खेल स्प्रधा की दो दिवस्ये जनपद्या प्रतिकुदा का आज विबिन खेल प्रतिकुदाओ और सांसकर्ति कारे करिमों के साथ विदिवस समापन हुआ सांसद खेल स्प्रधा के समापन अवसर पर मुख्य अथिती के रूप में पहुँचे केंदरे खेल मंतरी युवा कल्यान वे सूचना प्रसान मंतरी अनुराक ठाकुर का कारिकरम में पहुचने पर जोड़ दार स्वागत किया गया पूर्वन निर्धारित कारिकरम के अनुसार शिर्राम कॉलीज में चल रही दो दिवसे सांसत पर्दा के मुख्य अति थी केंद्रे खेल मंतरी अनुराक ठाकुर ने हावा में गुपारे उड़ा कर आईस की परतिविता का विदिवत शुवारम किया कारिकरम में मुख्याती थी केंद्रे मंतरी अनुराक ठाकुर वे केंद्रे राज्य मंतरी डॉक्टर संजीव कुमार बालिया ने विजेता खिलाडी को पुरसकाल दे कर समानित किया केंद्रे खेल मंतरी अनुराग ठागो ने सांसद केल स्परदा के समापन अवसर पर असलेटिक्स ट्रेक बनाने की खोशना की जहां पर आकर अपनी वो प्रतिवा का दिखा सकें कंपीट कर सकें जीत सकें और जीतने के बाद जो प्रदेश सर पर हम इनका कैम्प लगवाएंगे जहां साई के कोचिस भी आएंगे वो भी करेंगे और संजीब आलेंजी की जो मांग थी कि यहां पर एक अथलेटिक ट्रैक बना कर दिया जाए तो लगभग आठ करोड़ पे की लागत का जो अथलेटिक ट्रैक होगा वो हम मुझफर नगर में संजीब आलेंजी के संसीदिक शेतर में बना कर देंगे मुझफर नगर पहुचे सुहेल देव समाज पार्टी के राष्टे अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर ने केंद्र वे प्रदेश सरकार पर जम कर निशाना साधा वहर समाजवादी पार्टी के राष्टे अध्यक्ष अकले शादव को मुख्यमंत रीब बनाना चाहते हैं उन्होंने कहा कि सापा सरकार ने हमेशा हर वर्ग के साथ पिछडों का भी सम्मान किया है उन्होंपरकाश राजभर ने कहा कि योग्यादे तिनाज सरकार केवल बदले की भावना से काम कर रही है अप राधियों पर भी कारवाही केवल जाती और धर्म देखकर दुर भावना के साथ की जा रही है राजभर ने बढ़ती महंगाई आरक्षन नोकरी कारोबार आधि को बचाने के लिए सिर्फ एक उपाय बताते हुए भाजपर सरकार को हटाने की लोगों से अपील की अंपरकाष राजभर का मुजब फणागर में पहुशने पर समाजवादी पार्टी के जिला अद्देक्ष प्रमोत्यागी एडुकेट पूर्व दर्जा प्राप्त मंतरी मांगे रामकरशप सापनिता राम निवास पाल सपा जिला उपाद देक्ष वीने पाल सपा जिला म आगीदारी पार्टी द्वारा आयूजीत बंचित पिछडा दलित अल्प संख्यक महा पंचायत है हम प्रदेश में जो बंचित समाज है आजादी के 75 साल में जिनको सामाजी कार्थिक राजनेतिक संस्कितिक छेत्रों में हिस्सा नहीं मिला है उनको हिस्सा दिलाने के पास्चिम में आप जो इस्ति पूरब देख रहा है वह इस्ति पास्चिम में है ओंप्रकास राजबर जब सत्ता में था तब लड़ा अति पिछडों के सवाल पे सत्ता से बाहर हुआ तब भी लड़ा अति पिछडों के सवाल पे और आज भी मैं अति पिछडों को आप च खड़ी हो गई हैं और यह जाती हैं अपने हग के लिए खड़ी हो गई हैं तो आज जो हमारे बड़े भाई लोग हैं जो मजबूत लोग हैं उनको भी इस बात का असास हो गया है कि बगएर इनको साथ जोड़े हम आगे नहीं जा सकते हैं पिछले महीने यह तैं हुआ कि 10 तारिक तक शिवपाल जी बात करेंगे और 10 तारिक के बात नहीं होती है तो एक आदमी बात करके पहले वहाँ चले उस घर में इंट्री करें तब फिर उसके बाद हमको जीमेदारी मिली तो पांच्छल लोगों को लेके हम वहाँ गए आज भी प्रयास हो रहा है कि हम लोगों से कह रहे हैं कि आप सव सिट लडने के बजाए आप दस सिट पे लड़ो सव सिट लड़कर के आप एक भी नहीं जी सकते हो और मोर्चे में रहकर के दस लड़के दसों जी सकते हो चार सो तीन हमारा मोर्चा चार सो तीन सीट में बचुनाव लड़ेगा प्रदान मंत्री से पहले तो जाती बार जनगरना हो जाए ठीक है प्रदेश में आमन्चैन हो एक रास्ता इन्होंने खोला है कि अगर आपको महंगाई कम कराना है ब्रष्टाचार खतम करना है रोजगार पाना है नवकरी पाना है तो अंदोलन करो यह इन्होंने एक रास्ता दिया है हमारे देश के पधन मंत्री जी ने काले कानून किसी कला करके उन्होंने दिखाया कि जब हमारे किसानों ने का एक ना ये किसी बिल जो अपले आये हो काला कानून जनगरना हो जाए ठीक है प्रदेश में आमन चैन हो एक रास्ता इन्होंने खोला है कि अगर आपको महंगाई कम कराना है ब्रश्टाचार खतम करना है रोजगार पाना है नवकरी पाना है तो अंदोलन करो ये उन्होंने एक रास्ता दिया है हमारे देश के पधान मंत्री जी ने काले कानून किसी कला करके उन्होंने दिखाया कि जब हमारे किसानों ने का एक ना किसी बिल जो आप ले आए हो काला कानून है पुरे देश में इनका विरोध हुआ अंत्रतों गत्वा इनको बैक होना पड़ा तो आंदोलन बावा साथ डाक्टर मिटकर जी ने संभीधान में ब्यवस्ता दिया है कि आप अपने हक के लिए लड़ सकते हो और लड़ करके आप मनवा सकते हो देखे पूरा बेपक्ष सारकार के गलत नितियों का विरोध करना उनको यह असास कराना कि यह गलत निड़ा है इसको सही कर लो अभी तो जो हम्दोगों की लड़ाई है वो मकसद हमारा है कि प्रदेश में जातिवार जनगरना 1931 की जातिवार जनगरना हुई यह 90 साल हो गया संभिधान में हर 10 साल पे जातिवार जनगरना होनी चाहिए यह नहीं हो रहा है इसी नाते तमाम जातियां जो उपक्षित हैं कि किसी जाती का सही आकड़ा आज तक देश में नहीं है तो यह पहले सर्वो परी है गरीबों को एक समान अनिवार और फिरी सिक कर रहे हैं कि आप हम सब लोगी कठा हो करके सरकार बना लिया जाए जो यह बैट लगा करके टेक्स लगा करके हमसे आपसे वसूल रहे हैं तो इस पे हम रोक लगा करके अभी जैसे आपने देखा कि बारे रुपिया डीजल पेट्रोल घटा दिया एक कहा कि देखो हमको होगा गट बंदन 100% होगा अन्या बाधाओं के बावजूत एफाई ने लोगों को खाद्य सामगरियों प्लब्द कराई जिसमें प्रदानमंतरी गरीब के लांट अन्य योजना के तयाति कारड़ हरक लाभारत्य को नेशियुल का पांच किलो खाद्यान मुफ्त वित्रित किया गया कारिकरम के दोरान भारत्य खाद्य निकम के मंदर प्रबंदक जितेंद्र सिंग, प्रबंदक संजीव कुमार, विजपाल सिंग, दिनेश कुमार, राजीव रंजनवैन निकरमचारी मौजोत रहे मजभूती करण में क्या योगदान रहा है, खाद्यान के मामले में, तो वो एक थोड़ा सा हमारा एक ब्रीफ नॉलेज यहां पर प्रवाइड करने हैं कि हम लोग खाद्यान किस प्रकार्शिप किस तरह से हम क्वालिटी मेंटेन करते हैं, किस तरह से हम गुडवत्ता प्र लोगों में, बच्चों में खास तोर पे और जो वीमारिया होती हैं, वाइटमिन्स या पॉलिक एसेड या मिनरल्स की कमी की वज़े से, वो उनसे निजात पा सकें, तो हमारा जो भाटे खाद्यिकम और सरकार का एक जो दूरदस्ट्री वाला पर योजना है, वो है कि हमार अनार जा रहा है, पीडियस के मात्यम से वो पॉस्टिकता भरा और अधिक पॉस्टिकता भरा होगा जोग बंदूर राज नरायन के संगर्ष को नमन करते हुए कहा कि आजादी के बाद भी जब सरकारों ने निरनकुष्टा वैताना शाही प्रष्टचार की और कदम बढ़ाते हुए गरीब मजदूर किसानों युवाओ का शोशन किया, तो उस समय मजबुत शाही घरानों म से एक राज नरायन गरीब मजदूर किसान और जुवाओ की अवाजबन कर उबरे, तथा तमाम सुक्स विधाओ को छोड़कर और अपनी जमीने गरीब किसानों को बाटकर जनता के लिए सरको पर संगर्ष करने में राज नरायन सबसे आगे रहे उसके विरूत, उनकी जन विरूती निर्थियों के विरूत हमेसा संगर्ष किया है ये बहुत बड़े जमिदार परिवार में पैदा हुए अपना कुल संपत्ती इनोंने गरीबों में दान कर दी उच्छ सिख्षा प्राप्त थे आप उस जमाने के बनाय सिंदु निष्टि के ऐल-एलम को आजादी के लड़ाई में भी आपने हंग्रीजी सरकार को विला दी और आजाद भारत में देश की सफ़ सफ्ष्ष्षप प्रगारर मंत्री को पहले नियायाले में हराया और स्वास मंत्री बनकर के कहीं मूलभूत योजनाय देश के लिए लागू की तो आज उरा नरायन जी जो हमारे संदक्षक आदरणी है नेता जी के गुरू भी थे और जो आचाय नरायन देव दाक्टर लोहिया की शिश्च थे ऐसे नेता को पूरे समाजवादी लोग उनके आज जीवन दिवस पर अपने संदा सुमन अर्पित कर रहे है और उनको इस्वन करके पूरे देश पर देश में समाजवादी लोग उनके रास्ते पर चलने का सबत ले दे मुदफर्णगर के मीरपूर सित ग्यानिस्थली पब्लिक स्कूल में विद्यारती परिशत का शपत ग्रहन समारो आयुजित किया गया भूमिका धमा को हैट कर्ड आजा चोधरी को स्पो्ट्स कैप्टन विदी भारगव को वाइस इस्पोर्ट कैप्टन अभीनव अरेलिया को अनुशाशन कैप्टन और कुरत उल एनको वाइस अनुशाशन कैप्टन तमनना जैदी वे दिव्यां शमंतव को कल्चेलल कैप्टन की जिम्मेदारियां सोपी गई गंगा हाउस के अभिशेक चोधरी वे अहाना चोधरी यमना हाउस के हर्शवर्दन वे सुहानी कामबोज क्रिशना हाउस के प्रांचर वैसामिया अंजुम और कावेरी हाउस के अक्षे कामबोज वे अकाईशी गोतम ने हाउस केप्टन और वाइस केप्टन का पदभार ग्रहन किया मुदफणगर के चर्थावल में किसान स्वाभिमान असोसेशन दुआरा उन्नत किसानों को संधठन की सदस्यता ग्रहन कराई गई मुदफणगर के चर्थावल विकास खंट की काउं बिरालती में किसान स्वाभिमान असोसेशन मुख्यालिया पर प्रगतिशील किसानों को सदस्यता अभ्यान में जोड़ा गया जिसमें प्रगतिशील किसान ठाकुर विरेंदर राना, संचालक, राम आईटी आई बिरालती, ठाकुर शेर सिंग राना, सुबाश राना, मास्टर रूप सिंग, दरम पाल सिंग, दमन शर्मा, राम बीर सिंग, द्वारा सदस्यता ग्रहन की गई और एस्टोसेशन के प्रते निश्टा पुर्वक इमानदारी वे अनुशाशन में कारे करने की शबत ली गई उदर राष्ट अधक्षि ठाकुर अम्री श्राणा ने कहा कि ए एस्टोसेशन का हुदेश यह किवल प्रगतिशील किसानों को जोड़ना है वे किसान ये अपनी जायज मांगे प्रशाशन वे सरकार के समक्षि किसान् स्वाविमान ऐस्वार संग के माद्यम से रख सकते हैं और आगमें सदस्था ग्रह्रती हैं, अम्ली सद्दिय लाना के साथ इनके साथ में सदस्था है। आज किसान्स्ववाजीय मैं और मुझाले बेध जन्यूटिय Bitcoin काई किसान्सुद्वाय॥ लगष बहुत है। कि इसी जानकारी साथ सवीवान एसोशियेशन। आज इसमें सुभास राणाजी बिरालसी वाले इने सदस्यता ग्रेड की। इसके राष्टी अध्यक्स अमरीश राणा जी बहुत अच्छा कारिया कर रहे हैं। और अच्छा कारिया कर रहने ऐसे जमेन से उम्मीद थी, ऐसी मुदापणागर के वरिश्टि कॉंगरिस नेता सैयद कमरुजमा और पनसीम मिया की नेतरत में कॉंगरिस कारिकरताओं ने मैरापूर विदान सभा में मंगलवार को खाए खेड़ा गाउं से भाचपा हटाओं महंगाई घटाओ प्रतिग्य यात्रा निकाली इस तोना जिवा कॉंगरेस नेता जिलावपाद देख्ष सेज़द मुनीर साइद ने कहा कि आज देश की जनता महंगाई से करहा गई है केंद्रवय प्रदीश के सरकार महंगाई पर गेंद्रन पाने में पूरी तरह से विपल रही है ऐसी सरकार को अपसक्ता में रहने का हक नहीं है प्रतिग्य यात्रा खाई खेडा, कक्रोली, पेहला साधात, दोलतपूर, खोकनीन, तरियापूर होते हुए काउं चोरावाला में पूरु प्रदान, बहरोज अक्तर के आवास पर संपाथ थी इस तोरान पार्टी नीताओं ने कहा कि पार्टी की राष्ट्रे महासचीव प्रेंका गांधी बाटरा के आहवान पर पूरे प्रदीश में निकली गई प्रतिग्या यात्राओं से भाजब सरकार को खाड़ फेकना है डीजल, पैटरोल, गैस, खाद, दवा से लेकर खाने पीने के सभी सामान तीन गुना से लेकर चाल गुना तक दाम बढ़ चुके हैं कानून व्यवस्था पूरी तरह से चोपट हो चुकी है प्रतिग्या यात्रा में जिलावपाद्यक्ष, गुफ्रान काजमी, चान महम्मद छपरा, अनवार प्रधान, कारी साजिद, नदीम प्रधान, ब्लोक महसचीव, सुखबीर सिंग, नदीम सेख, उस्मान आदी मौजोद रहे जिलावप प्र१ान काजमी तो बहुंगाई को भुद्ब करने के लिए मेरे भी और नहारी पार्टी के भी, सभी रोगों की, मेरी जरखास है के कांगस काहाद मजूट करने हैं और आपके बहेंगाई कि चर्म स्क्राइब है वो खतम हो सके और हम लोग अपने बच्छों परी सब्सक्राइब को जो जो किसाल भी खतम होगे चारूप के शिकालों यह हमारी कार्टतरों की जीए जो हमारे लिए पुट्रोडा काम करें ती वो खतम हो गया है तो परदामन ज खबरों के साथ तब तक के लिए नमस्कार